हाँ जी, गुड इवनिंग एवरीवन, सभी को गुड इवनिंग बेटा, सभी का स्वागत है Arora Classes के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। गगनदीप सिंह, बलजीत, गुरलीन, हरमन, दीपिका, मिस्टर करण, कुलवीर, दीपिका, बलजिंदर, मनदीप, गगनदीप सिंह, सभी को गुड इवनिंग बेटा। और सभी से रिक्वेस्ट है प्लीज़ फटाफट से क्लास को शेयर कर दो, वीडियो को लाइक कर दो ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे जुड़ जाएं। उसके बाद हम आज के सेशन को करते हैं शुरू। सभी को गुड इवनिंग बेटा। एक बार सभी फटाफट से मैसेज करके बता दो भी ऑडियो वीडियो सब कुछ ओके है। उसके बाद अपने क्लास स्टार्ट करेंगे और इतने में फटाफट से वीडियो को शेयर कर दो बेटा, सारे बच्चे वीडियो को शेयर कर दो एक बार जल्दी से। Good evening, good evening, good evening everyone. Shikha good evening बेटा। ऑडियो आ रहा है बेटा सभी के पास बिल्कुल प्रॉपर एकदम? ओके बेटा, ओके। तो चलो फटाफट से क्लास को शेयर कर दो। इतने में हम थोड़ा सा क्लास का रिवीजन ले लेते हैं कि कल की क्लास में देखो आपको पता है कि हम एडजेक्टिव का टॉपिक पढ़ना हमने शुरू किया था और इसको हमें दो दिन हो गए हैं एडजेक्टिव पढ़ते को, ठीक है। पहली बेसिक क्लास थी, उसके बाद हमने कल भी एडजेक्टिव पढ़ा। तो एक बार कल की क्लास में जो मैंने आपको चीज़ें पढ़ाई थी उसका एक छोटा सा रिवीजन हम कर लेते हैं, थोड़े से क्वेश्चंस मैं आपसे पुट कर लेता हूँ। उसके बाद आज की क्लास को हम आगे पढ़ेंगे, आज कुछ और नई चीज़ें सीखेंगे एडजेक्टिव के अंदर, ठीक है। तो फटाफट से बेटा शेयर कर दो सभी क्लास को। देखो शेयर नहीं करोगे तो फिर मुझे इस टॉपिक के बाद देखो क्लास बंद करनी पड़ेगी, क्योंकि आप शेयर बिल्कुल भी नहीं करते हो, ठीक है। कम से कम सौ बच्चा लाइव होना चाहिए कम से कम। अगर आप बीस तीस पचास लोग भी अगर एक एक बंदा जोड़ते हो, एक एक बंदे को शेयर करते हो, तो सौ बंदे कम से कम लाइव होने चाहिए। और आपकी क्लास में बहुत कम लाइव होते हैं, ठीक है भाई। और आपका एग्जाम भी है अब तो देखो SSC CHSL के लिए हम स्पेशली ये तैयारी कर रहे हैं। तो देखो कल की क्लास में हमने पजेसिव एडजेक्टिव को पढ़ने का काम किया था, ये आपको मैंने बताए थे पजेसिव एडजेक्टिव कौन कौन से होते हैं, ठीक है। अब अगर इस सेंटेंस की बात करें तो देखो लिखा है कि my friend is very special to me, my friend is very special to me. तो इस सेंटेंस के अंदर अगर आपसे पूछा जाए कि बेटा ये माई जो है ये क्या चीज़ है, तो माई हमारा जो है इसके बाद में हमें एक नाउन नज़र आ रही है फ्रेंड। तो ये जो माई लिखा हुआ है ये आपका क्या होगा, ये माई जो है ये आपका हो गया पजेसिव एडजेक्टिव, ठीक है। My, our, your, his, her, its और देयर, ये आपके क्या हो गए, पजेसिव एडजेक्टिव हो जाएंगे, ठीक है। ये कल मैंने आपको बता दिया था, कल का पीडीएफ नहीं मिला बेटा कोई बात नहीं, आज ये सारा एक साथ ही दे दूंगा आपको मैं, ठीक है। और आज कुछ क्वेश्चंस भी करने के लिए आपको मिलेंगे पीडीएफ के अंदर। तो भाई जिन बच्चों ने Telegram Channel ज्वाइन नहीं किया है वो फटाफट से Arora Classes का Telegram Channel भी ज्वाइन कर ले, क्योंकि जितने भी पीडीएफ मिलती हैं आपको यूट्यूब क्लासेस की वो सारी की सारी Arora Classes के Telegram Channel पे मिलेंगी, ठीक है बेटा। Arora Classes का टेलीग्राम भी ज्वाइन कर ले और इंग्लिश विद रोहित सिंह, दो Telegram Channel हैं, दोनों के दोनों आज ही ज्वाइन कर लें, ठीक है। दोनों पे आपको पीडीएफ और दोनों पे आपको क्लास की इन्फॉर्मेशन आपको मिलती है, ठीक है बेटा। जिन्होंने ज्वाइन नहीं किया, आज क्लास खत्म होने के बाद अपना Telegram Channel जरूर ज्वाइन कर लेना, क्योंकि उस पर और भी अपडेट्स आपको मिलती रहती हैं। इसके बाद देखिए लिखा है we met her mother yesterday, ठीक है। तो इसमें देखो ये जो हर लिखा हुआ नजर आ रहा है आपको, ये हर भी आपका पजेसिव एडजेक्टिव है। और कल की क्लास में हमने पढ़ा था कि पजेसिव एडजेक्टिव जो होते हैं ये भी अपने बाद किसका यूज करते हैं, नाउन का यूज करते हैं। ये भी अपने बाद किसका यूज करते हैं बेटे, नाउन का यूज करते हैं। समझ आ गई बात? ये कल की क्लास में मैं आपको पढ़ा चुका हूँ, ठीक है। मैं रिवीजन करवा रहा हूँ, थोड़ा सा क्विक रिवीजन। उसके बाद अगला जो एडजेक्टिव हमने पढ़ा था कल की क्लास में वो था डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव, ठीक है। कल की क्लास में हमने एक और एडजेक्टिव के बारे में पढ़ा था जिसका नाम है डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव। और डेमोन्स्ट्रेटिव के अंदर मैंने आपको बताया था कि चार वर्ड मैंने आपको बताए थे, this, that, these and those, this, that, these and those, ठीक है बेटा। तो यहाँ पे अगर आप देखो तो लिखा है this person is not in a good mood. तो देखो मैंने कहा था जब इस दिस के बाद में, जब इस दिस के बाद में आपको नाउन नजर आएगी तो ये दिस हमारा क्या काम करेगा, ये दिस हमारा काम करेगा एडजेक्टिव का। I know this boy, तो यहां भी देख सकते हैं इस दिस के बाद आपको नजर आ रही है नाउन, तो ये दिस भी हमारा क्या हो गया, एडजेक्टिव हो गया। और इस एडजेक्टिव को हम कहते हैं कौन सा एडजेक्टिव, इस एडजेक्टिव को हम कहते हैं डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव। बेटा शेयर कर दो क्लास को फटाफट से, ठीक है। This is a great idea. मुझे बेटा एक बार कमेंट करके बताना ये दिस जो लिखा है ये क्या चीज है, ये दिस और ये दैट जो लिखा है ये क्या चीज है, एक बार कमेंट करके बताओ फटाफट से। देखता हूँ कितने लोगों को बातें कल वाली याद हैं। एक बार फटाफट से कमेंट करके बताओ बेटा कि ये जो दिस लिखा है और ये जो दैट लिखा है ये क्या चीज है, कमेंट करो एक बार फटाफट से। This is a great, this is a great idea and that is a great question. इनमें जो ये दिस और दैट आपको दिखाई दे रहा है ये क्या चीज है, बताओ बेटा फटाफट से कमेंट करके बताओ। वेरी गुड, ठीक, बहुत अच्छे, ठीक है। तो देखो ये डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव है और ये जो नीचे लिखे हुए नजर आ रहे हैं आपको ये डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन है। सब बच्चों ने बिल्कुल सही आंसर दिया है, वेरी गुड। तो कल की क्लास में मैंने आपको ये चीज बता दी थी कि डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन क्या होता है और डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव क्या होते हैं, ठीक है। ये कल हमने पढ़ लिया था। इसके बाद हमने एक एडजेक्टिव कल की क्लास में पढ़ा था, एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी, ठीक है। और हमने सीखा था कि अगर हमारे सेंटेंस के अंदर एक से ज़्यादा क्वालिटी नज़र आती हैं, अगर हमें एक से ज़्यादा क्वालिटी दी हो तो उन क्वालिटीज़ को हम एक सीक्वेंस के अंदर, एक ऑर्डर के अंदर सेट करते हैं। और उस ऑर्डर को याद करने के लिए मैंने आपको एक रूल बताया था, ओसेस कॉम्प, ठीक है। अब ये ओसेस कॉम्प क्या चीज़ है, तो मैंने आपको बताया था कि जब भी आपको एक से ज़्यादा क्वालिटी दी होगी तो सबसे पहले हम लिखते हैं किस चीज़ को, सबसे पहले हम लिखते हैं ओपिनियन को, उसके बाद हम मेंशन करते हैं किसको, साइज को, उसके बाद हम मेंशन करते हैं एज को, नेक्स्ट हम मेंशन करते हैं शेप, ठीक है, उसके बाद आता है जी आपका कलर, फिर आता है ओरिजिन, फिर आता है ओरिजिन, उसके बाद आता है material, material and last one is purpose, ठीक है। तो ये कल हम मैंने आपको सीक्वेंस बताया था कि इस ऑर्डर के अंदर आपको अपनी क्वालिटीज को क्या करना है, मेंटेन करना है। अगर एक से ज़्यादा क्वालिटी आपके सेंटेंस में नजर आती है, very good Gurleen Kaur, very good Jasnoor, ठीक है बेटा। तो इस तरीके से आपने इनको याद रख लेना है कि सबसे पहले ओपिनियन आएगा, फिर साइज, फिर एज, शेप, कलर, उसके बाद ओरिजिन, मटेरियल एंड लास्ट में क्या आएगा, पर्पस आएगा, ठीक है बेटा। तो चलो इस बेसिस पे भी दो तीन क्वेश्चन मैं आपसे पुट करके देख लेता हूं। एक बार मुझे बता दो बेटा, ये तीन क्वेश्चन है आपके लिए, ये तीन क्वेश्चन है आपके लिए। तो सबसे पहले बताओ ये फर्स्ट क्वेश्चन जो लिखा है, she bought a new beautiful Chinese shirt, इसके सीक्वेंस को सही करके बताओ बेटा एक बार फटाफट से। पहला क्वेश्चन जो लिखा है, she bought a new beautiful Chinese shirt, इसकी सीक्वेंस को सही करके बताओ कि सही सीक्वेंस क्या होगा। फटाफट से कमेंट करके बताओ बच्चे, और लाइक शेयर करते जाओ लगातार कंटिन्यू, जहां भी आप कनेक्टेड हैं, फेसबुक, व्हाट्सएप, टेलीग्राम, इंस्टाग्राम, जहां भी आप जिसको भी यूज़ करते हो, तो सभी लिंक को शेयर कर दिया करो। क्लास शुरू होने से पहले आपको लिंक मिल जाता है Telegram Channel पर। और ये क्लास आपके लिए मैं बार-बार कह रहा हूँ कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, क्योंकि इस क्लास के अंदर हम ऊपर ऊपर से सिर्फ यूट्यूब पर दिखावा नहीं करते हैं, बल्कि हर चीज़ को बहुत बारीकी से पढ़ते हैं, ठीक है ना। अगर आपने टॉपिक यूट्यूब पे भी मेरे से पढ़ा है तो इसका मतलब ऐसा ही मैं बिल्कुल क्लास में भी पढ़ाता हूँ, ठीक है, और कोई भी चीज़ आपकी यहाँ पे पेंडिंग नहीं रहने वाली। तो इसलिए क्लास को शेयर कर दिया करो बच्चों। और जो भी बच्चा अगर यहाँ पे नया है, जो पहली बार क्लास अटेंड कर रहा है, तो आप Arora Classes के चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, ठीक है बच्चे। तो डेली क्लास अटेंड करो। चलो जी, वेरी गुड। तो देखो यहाँ पे तीन चीज़ें दी हैं आपको, तीन क्वालिटीज दी हैं, मैं ये कह सकता हूँ। देखो क्वालिटी दी किसकी है, तो सबसे पहले इसके अंदर ये जो शर्ट लिखा है, ये बेटा जो शर्ट लिखा नजर आ रहा है, ये क्या चीज़ है, ये आपकी नाउन है, ठीक है। अब वो शर्ट कैसी है, वो शर्ट चाइनीज है, पहली क्वालिटी। वो शर्ट ब्यूटीफुल है, दूसरी क्वालिटी। और वो शर्ट हमारी कैसी है, न्यू है, तीसरी क्वालिटी। तो सबसे पहले ओपिनियन लिखा जाता है, तो ओपिनियन कौन सा हुआ, ब्यूटीफुल। ओपिनियन के बाद आता है साइज नहीं है, एज, एज कोई चीज कैसी है, ठीक है, एज बतानी है। और ओरिजिन तो सबसे लास्ट में आता है, तो ये तीन नंबर पे आ जाएगा और ये आ जाएगा आपका दो नंबर पे।
तो सही सीक्वेंस जो बनेगा, वेरी गुड, सब बच्चों का बिल्कुल सही है, क्या आएगा? ब्यूटीफुल न्यू चाइनीज शर्ट, ठीक है, ब्यूटीफुल न्यू चाइनीज शर्ट। और एक चीज इसमें आप ये भी देख सकते हो बेटा कि शर्ट जो है ये कैसी नाउन है? सिंगुलर काउंटेबल नाउन है। शर्ट कैसी नाउन है? सिंगुलर काउंटेबल नाउन है। और इस सिंगुलर काउंटेबल नाउन की वजह से हमने ये वाला आर्टिकल ए यूज किया है। सिंगुलर काउंटेबल की वजह से हमने आर्टिकल ए का यूज किया है। वेरी गुड इवनिंग बेटा प्रीत। अगला क्वेश्चन देखो क्या लिखा है, an old shining wooden table. इसकी बेटा करेक्शन करके बताओ क्या होगी। An old shining wooden table, इसके अंदर जो क्वालिटीज आपको दी हैं उसकी करेक्शन करके बताओ फटाफट से क्या करेक्शन होगी, जल्दी से करके बताओ बेटा। लाइक करते रहो बेटा, वीडियो को शेयर करते रहो बच्चे। चलो जी फटाफट से बताओ। An old shining wooden table, an old shining wooden table जो है इसकी सीक्वेंस क्या होगी, सही सीक्वेंस क्या होगी, इनके ऑर्डर को हम कैसे सेट करेंगे जो क्वालिटीज हमें दी हैं। करो करो बेटा फटाफट से, वेरी गुड। चलिए जी आकाशदीप का आंसर आ चुका है, वेरी गुड बेटा। शिखा बंसल का भी आ चुका है, रोमिका, चमकौर सिंह, शाबाश बच्चे, गुरलीन कौर, शाबाश। अब देखो अगर इसमें हम देखें कि क्या क्या चीजें हमें दी हैं, तो देखो सबसे पहले ये जो टेबल लिखा है बेटा ये नाउन है। अब वो टेबल है कैसा, टेबल किस चीज से बना है, लकड़ी से, तो ये हो गया मटेरियल। क्या हो गया ये मटेरियल, ठीक है। टेबल कैसा है, शाइनिंग कर रहा है वो, तो ये ओपिनियन कह सकते हो आप इसको, ठीक है। और ओल्ड है ये उसकी क्या होगी, एज हो गई। तो सबसे पहले आ जाएगा शाइनिंग, उसके बाद हम लिखेंगे ओल्ड को और उसके बाद लिखेंगे हम मटेरियल को, ठीक है बेटा। पहले आ जाएगा शाइनिंग, फिर आएगा ओल्ड एंड लास्ट में हम लिखेंगे मटेरियल को। बिल्कुल सही आंसर सभी बच्चों ने दिया है, शाबाश। बलजीत, प्रीत, दीपिका रानी, जसनूर, बिश्नोई 29, गुड इवनिंग बेटा। मिस्टर करण, बिल्कुल सही आंसर आया सभी बच्चों का। चलो एक लास्ट क्वेश्चन और है, देखिए, he hit me with an old walking brown stick. अब इस क्वेश्चन को भी देख लो, तो इसमें जो ये स्टिक है ये आपकी नाउन है, ये आपकी नाउन है। अब वो स्टिक कैसी है, तो यहाँ पे उस स्टिक का आपको कलर दिया हुआ है, तो ये आपका बेटा कलर दिया हुआ है, ठीक है। उस स्टिक को आप यूज कैसे कर रहे हो, उसका पर्पस क्या है, तो यहाँ पे आपको पर्पस नजर आ रहा है कि आप उसे चलने में यूज कर रहे हो। और ओल्ड जो है वो इसकी क्या बता रहा है, एज को बता रहा है। लो जी तीन चीजें दी हैं बेटा आपको, इन तीनों की एक बार सीक्वेंस को सेट करके बता दो फटाफट से क्या होगी। इन तीनों की सीक्वेंस को बेटा सेट करके बताओ फटाफट से क्या होगी, ठीक है। ओल्ड वॉकिंग ब्राउन स्टिक, तो आप सभी जानते हैं कि सबसे पहले ओपिनियन आता है, वो है नहीं हमारे पास, फिर हम एज को सबसे पहले लिख देते हैं, ठीक है। उसके बाद आपको पता है पर्पस तो बिल्कुल लास्ट में आता है, तो ये तीन नंबर पे चला जाएगा और ये आपका दो नंबर पे आ जाएगा। तो क्या हो जाएगा, an old, an old brown walking stick, ठीक है, old brown walking stick. Very good Romika, Jasnoor, Akash tip, सभी का बेटा बिल्कुल सही आंसर है, शिखा बंसल, ठीक है। तो ये सारी चीजें आपको कल की क्लास में मैंने बता दी थी और मुझे लगता है कि आप सभी को बहुत अच्छे से ये चीजें समझ भी आ गई होंगी। देखो आप ये जो चीजें कर रहे हो ना, ये एक्चुअल में पेपर में क्वेश्चन में पूछे जाती हैं, ठीक है ना। जब आप स्टेट लेवल की तैयारी करते हैं, पटवारी की तैयारी करते हैं, कांस्टेबल, एसआई, इन पेपर्स के अंदर ऐसे छोटे-छोटे क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। इवन एसएससी एग्जाम्स के अंदर भी ये चीजें आपसे पूछ ली जाती हैं, ठीक है बेटा। तो इसको ध्यान से करना, अच्छे से करना, ये चीजें आपको बिल्कुल टिप्स पे याद होनी चाहिए कि ऐसा होता है। आगे हमने पढ़ा था बेटा ये चीज एडजेक्टिव ऑफ नंबर, तो मैंने आपको तीन तरह के नंबर कल बताए थे क्लास के अंदर। कल मैंने आपको तीन तरह के नंबर बताए थे, ऑर्डिनल, कार्डिनल एंड मल्टीप्लिकेटिव, ठीक है। Ordinal, cardinal and multiplicative number के बारे में कल हमने पढ़ा था। और आप जानते हैं कि इन तीनों के अंदर भी सीक्वेंस का रोल रहता है कि जब एक सेंटेंस के अंदर एक से ज़्यादा नंबर आपको दिए हों, एक सेंटेंस के अंदर एक से ज़्यादा नंबर अगर आपको दिए हों, तो इनकी सीक्वेंस के बारे में भी कल हमने क्लास में पढ़ा था, ठीक है। और इनकी सीक्वेंस के लिए भी हमने एक छोटा सा रूल तैयार किया था, क्या था, ओ सी और क्या याद किया था, ओ सी और एम, यानी कि सबसे पहले जो नंबर आएगा वो आएगा ऑर्डिनल, उसके बाद आता है नंबर कार्डिनल एंड लास्ट में आता है हमारा मल्टीप्लिकेटिव नंबर, ठीक है। और कल ही की क्लास में हमने ये भी सीखा था कि ऑर्डिनल नंबर जो होता है उससे पहले हम आर्टिकल दा लगाने का काम करते हैं, ठीक है। ऑर्डिनल नंबर जो होगा उससे पहले हम आर्टिकल दा लगाने का काम भी करते हैं। क्लियर है बात बेटा? ये कल की क्लास में हम पढ़ चुके हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन भी आप कर सकते हो। तो देखिए ये टू है, ये सेकंड है, तो ये टू कौन सा नंबर हो गया, कार्डिनल, और ये सेकंड कौन सा नंबर हो गया, ऑर्डिनल, ठीक है। तो ऑर्डिनल को पहले लिखेंगे और कार्डिनल को बाद में लिखेंगे और इस ऑर्डिनल नंबर्स के साथ आर्टिकल दा भी लग जाएगा, ठीक है। इसी तरीके से आपका ये क्वेश्चन भी आप कर लोगे। ये सारी शीट बेटा मैं आपको दूंगा आज, ठीक है। इसमें कुछ चीजें करने वाली हैं वो मैं आपको बता दूंगा। एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी भी हमने कर लिया था। तो जी अब आते हैं अपने मुद्दे पर, अब आते हैं अपने पॉइंट पर। और पॉइंट ये है कि बेटा अभी तक जो हमने एडजेक्टिव पढ़ा, अभी तक जो हमने एडजेक्टिव पढ़ा, उस एडजेक्टिव के अंदर हमने देखो दो चीजों के बारे में पढ़ा, ठीक है। नंबर फर्स्ट हमने पढ़ा कि एडजेक्टिव होता क्या है, ठीक है, एडजेक्टिव की डेफिनेशन क्या होती है। और उसके बाद हमने एडजेक्टिव के टाइप्स पढ़े ताकि आप किसी भी सेंटेंस के अंदर एडजेक्टिव को फाइंड आउट कैसे कर सकते हैं ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो देखो अब मैं आपको कुछ होमवर्क दे रहा हूं करने के लिए जो आपने आज करना है क्लास खत्म होने के बाद, ठीक है। आज आप कुछ होमवर्क करेंगे क्लास खत्म होने के बाद। क्या होमवर्क करना है देखो मेरे पीछे आपको स्लाइड में नजर आ रहा है, ऊपर हेडिंग पढ़ लीजिए क्या लिखी है कि यहाँ पे आपको क्या करना है, pick out the adjective and छोटा सा आपको यहाँ पे एग्जाम्पल बता देता हूँ, उसके बाद ये काम आपने करना है। क्या काम करना है आपने कि आपको करना क्या है, यहाँ जो भी सेंटेंस लिखे हैं उनके अंदर से आपको एडजेक्टिव को पिक आउट करना है। एडजेक्टिव कौन सा है पहले तो ये बताना है, और उसके बाद आपको ये बताना है कि उस एडजेक्टिव का टाइप क्या है। ठीक है, उस एडजेक्टिव का टाइप क्या है। ओके बेटा, चलो जी। अब देखो, जैसे मान लीजिए पहला क्वेश्चन लिखा है, क्या लिखा है, ऑल मैन are मोर्शल। ठीक है, अब इस सेंटेंस के अंदर अगर मैं आपसे पूछूं एडजेक्टिव कौन सा है, तो देखो सबसे पहले आप नाउन को पहचान लो। ये देखो ये नाउन है मैन, और नाउन से पहले जो लिखा है ऑल, ये क्या हो गया आपका एडजेक्टिव। ठीक है भाई, ऑल क्या हो गया आपका एडजेक्टिव हो गया। अगर आपसे ये पूछ लिया जाए कि ऑल कौन से टाइप का एडजेक्टिव है, तो प्लीज एक बार कमेंट करके बताओ फटाफट से कि जो ऑल है ये कौन से टाइप का एडजेक्टिव है। बेटा क्लास को शेयर करते जाओ फटाफट से, क्लास को शेयर कर दो जल्दी से। बताओ बेटा जल्दी से बताओ कि यहाँ जो ऑल लिखा हुआ है ये कौन से टाइप का एडजेक्टिव है। एडजेक्टिव तो है ये तो पता लग गया, बिल्कुल ठीक कहा बेटा, मैन नाउन है यहाँ पे, टाइप एडजेक्टिव है। तो बेटा फटाफट सभी। तो देखो हमने एडजेक्टिव के टाइप्स में प्रॉपर एडजेक्टिव पढ़ा था, ठीक है। हाँ बिल्कुल सही बताया गुरलीन कौर ने कि ऑल जो है ये आपको क्वांटिटी बताता है, बिल्कुल सही कहा। तो ये है आपका क्वांटिटी एडजेक्टिव। कौन सा एडजेक्टिव बेटा ये? ये है आपका क्वांटिटी एडजेक्टिव। ठीक है भाई, क्लियर होगी बात सभी को। ये आपका कौन सा एडजेक्टिव है? क्वांटिटी एडजेक्टिव है ये आपका। अब देखो इसी तरीके से अगर दूसरे क्वेश्चन की बात करें, या मान लो मैं आपसे बीच में से कोई क्वेश्चन पूछ लेता हूं, जैसे मान लीजिए मैंने आपसे क्वेश्चन पूछ लिया कि बेटा ये जो आ, यहाँ पे लिखा है दीज, ये देखो यहाँ पे लिखा है these, these apples are sweet, तो अगर आपसे पूछा जाए ये दीज है क्या, तो देखो एप्पल्स नाउन है, ठीक है, एप्पल्स आपका बेटा नाउन है, और नाउन से पहले अगर दीज लिखा है तो ये आपका हो गया एडजेक्टिव। अब मुझे इसका नाम बता दो बेटा, ये दीज कौन से टाइप का एडजेक्टिव है? प्लीज एक बार फटाफट से कमेंट करके बताओ कि दीज जो है ये कौन से टाइप का एडजेक्टिव है। वॉइस कट हो रही है बीच में, देख लेते हैं बेटा अभी।
चलो बेटा अब देखो सही आ रही है आवाज़, एक बार चेक करना, बिल्कुल ठीक बता रहे हो सारे। ये कौन सा एडजेक्टिव हुआ? डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव हुआ। तो बेटा ये आपका ना होमवर्क है, ये जो काम है ये आपका होमवर्क है। ये जो शीट है ये टेलीग्राम पर आपको मिल जाएगी और टेलीग्राम पर जब शीट आपको मिलेगी तो सभी बच्चों ने ये चीज़ जो है इसको कंप्लीट करना है और एक एक एडजेक्टिव को इसमें से फाइंड आउट करना है, उनके नाम पहचानने का काम करना है। ठीक है बेटा, सभी ने फाइंड आउट करने हैं एडजेक्टिव को, उनके नाम लिखने हैं। ये काम आप खुद करोगे और अपने आप को आपने बताना है कि भाई मैंने काम किया है और मुझे ये चीज़ आती है। ठीक है, बहुत सारे क्वेश्चंस है, देखो ये सारे क्वेश्चंस है, इसके बाद ये वाले सारे क्वेश्चंस हैं। ये शीट आपको बेटा Telegram Channel पे मिल जाएगी। मैंने आपको कहा है दो Telegram Channel आपने ज्वाइन कर लेने हैं। एक Telegram Channel Arora Classes, ये तो आपने ज्वाइन बहुत सारे स्टूडेंट्स ने किया भी होगा, ठीक है, जिन्होंने नहीं किया है वो ज्वाइन कर लें। और नंबर दो आप एक चैनल ज्वाइन कर लेंगे, कौन सा? इंग्लिश विद रोहित सेन, ठीक है, इंग्लिश विद रोहित सेन, ठीक है। ये दोनों के दोनों चैनल बेटा ज्वाइन कर लेना, तो इन पे जितना भी मटेरियल होगा इंग्लिश से रिलेटेड या जो भी अपडेट होती है डेली की हमारी, वो आपको सारी की सारी अपडेट यहाँ मिल जाएंगी। ठीक है बेटा, एक बार बेटा क्लास को शेयर कर दो यार, बच्चे बहुत कम हैं, देखो ऐसा मज़ा ही नहीं आएगा पढ़ाने का, आज तो मेरा मन ही नहीं कर रहा पढ़ाने का बिल्कुल आपका। अगर ऐसा चलते रहेगा फिर तो बेटा मुश्किल है, ठीक है ना। अगर आप ऐसे ही लाइक शेयर करोगे इस तरीके से तो मुश्किल लगता है कि अपनी क्लास जो है वो लाइव नहीं हो पाएगी डेली, ठीक है बेटा, क्योंकि देखो इतनी मेहनत आप पे की जाती है, डेली आपके लिए अच्छा मटेरियल लेकर आते हैं, डेली आपके लिए एक घंटा निकालते भी हैं शाम को, जो शायद मैं अपना किसी और स्टूडेंट को दे सकता था, लेकिन आपके लिए अगर फ्री में इतनी चीज़ें आपको मिल रही हैं तो आपका जो मोटिव है वो ज़्यादा से ज़्यादा बेटा लाइक करो, शेयर करो, ठीक है ना। चलो जी, उसके बाद आगे चलते हैं। देखो आज की जो कहानी है हमारी, आज हम पढ़ेंगे special uses of some adjectives, ठीक है। आज जो हम कहानी पढ़ने वाले हैं, इस कहानी के अंदर हम, ठीक है, क्या पढ़ेंगे, यूजेस के बारे में पढ़ेंगे। कुछ एडजेक्टिव के यूज में आपको बताऊंगा कि इनका यूज कैसे किया जाता है। इसको आप अगर सिंपल लैंग्वेज के अंदर सीखना चाहें तो आपने एक वर्ड सुना होगा डिटर्मिनर्स। क्या वर्ड सुने हैं? डिटर्मिनर्स वर्ड सुने होंगे, ठीक है। तो डिटर्मिनर्स जो है उन्हीं को हम एक तरह से कह सकते हैं कि एडजेक्टिव के यूजेस के बारे में हम बात कर सकते हैं, ठीक है। मुझे तो खुद नहीं समझ आ रहा बेटा कि आज इतने बच्चे क्लास, यहाँ मुझे कमेंट के अंदर इतने बच्चे दिख रहे हैं और जो लाइव जो बच्चे दिख रहे हैं वो कम दिख रहे हैं। कुछ गड़बड़ चल रही है मुझे तो लगता है यार कि जितने बच्चे मुझे यहाँ कमेंट बॉक्स के अंदर दिखाई दे रहे हैं उससे कम आपको लाइव में दिखाई दे रहे हैं। पता नहीं क्या दिक्कत है। लो जी, और कम होते जा रहे हैं, तो कम से कम होते जा रहे हैं, तो लो अभी एक और कम हो गया। और जितने वहाँ दिखा रहा है मुझे उससे ज़्यादा तो मुझे लगता है मेरे कमेंट में मुझे दिखा रहा है। क्या गड़बड़ है भैया, आज कुछ गड़बड़ चल रही है क्या?
<clears throat> चलो कोई बात नहीं बेटा, बाद में देख लेंगे, जो नहीं देख रहे कोई बात नहीं। तो देखो special uses of some adjectives, तो आज हम एडजेक्टिव के कुछ यूजेस के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। और ये यूजेस जो हैं ये आपके पेपर में, एग्जाम्स के अंदर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। तो सबसे पहले जो यूज आज की क्लास में हम पढ़ने वाले हैं वो है इन दो वर्ड्स का यूज। एक लिखा है सम और दूसरा लिखा है एनी, ठीक है बेटा। दो वर्ड्स आपके सामने लिखे हैं, एक लिखा है सम और दूसरा लिखा है एनी, ठीक है। एक लिखा है सम, दूसरा लिखा है एनी। तो पहले इन दोनों वर्ड्स के बारे में ध्यान से पढ़ते हैं, ठीक है। इन दोनों वर्ड्स के बारे में ध्यान से पढ़ते हैं कि कहाँ पे हम सम का यूज करते हैं और कहाँ हम एनी का यूज करते हैं, ठीक है बच्चे। तो देखो ध्यान से सीखना है बेटा, कोई बात नहीं, चलो जितने भी हैं कोई दिक्कत नहीं है, आप अपनी क्लास अटेंड करो बढ़िया से, ठीक है। तो देखो सम की अगर बात करें तो इस सम के बाद में जो भी नाउन आएगी वो नाउन आपकी काउंटेबल नाउन भी हो सकती है, वो नाउन बेटा आपकी काउंटेबल नाउन भी हो सकती है और वो नाउन आपकी अनकाउंटेबल नाउन भी हो सकती है, ठीक है। सम के बाद आने वाली नाउन काउंटेबल भी हो सकती है और अनकाउंटेबल भी हो सकती है। सम के बाद आने वाली नाउन सिंगुलर भी हो सकती है और प्लूरल भी हो सकती है। सम के बाद आने वाली नाउन सिंगुलर भी हो सकती है और प्लूरल भी हो सकती है, ठीक है बच्चे। तो सम के बाद में काउंटेबल नाउन आए या अनकाउंटेबल नाउन आए इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, सिंगुलर नाउन आए प्लूरल नाउन आए इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन याद रखना बेटा, याद रखना कि जब हम एनी की बात करते हैं तो एनी के बाद में जो भी नाउन आएगी, है ना बेटा, एनी के बाद में जो भी नाउन आएगी याद रखना, ठीक है, वो कैसी होगी, अनकाउंटेबल। कैसी होगी, अनकाउंटेबल और काउंटेबल दोनों हो सकती है। एनी के बाद भी बेटा आपकी नाउन जो है वो काउंटेबल और अनकाउंटेबल दोनों हो सकती हैं, ठीक है। लेकिन याद रखना एनी के बाद जो भी नाउन आएगी वो हमेशा कैसी आएगी, सिंगुलर ही आएगी, प्लूरल नहीं आएगी, ठीक है। एनी के बाद में नाउन हमेशा कैसी आएगी, सिंगुलर ही आएगी। ओके बेटा, तो पहले तो इन दोनों बातों को अच्छे से देख लो कि जब हम सम का यूज करेंगे तो सम के बाद में नाउन चाहे काउंटेबल आए, चाहे अनकाउंटेबल आए, चाहे सिंगुलर आए, चाहे प्लूरल आए, डजेंट मैटर, ठीक है, कोई भी नाउन आ सकती है। लेकिन जब बात करें एनी की, तो एनी के बाद में भी काउंटेबल अनकाउंटेबल तो आ सकती हैं, लेकिन कैसी फॉर्म में आएंगी, ओनली ऑन सिंगुलर फॉर्म के अंदर ही आएंगी, कभी भी प्लूरल फॉर्म के अंदर नहीं आएंगी। अब बहुत सारे बच्चों को ये बात ऑलरेडी पता है कि सम का जो यूज होता है वो एक पॉजिटिव सेंटेंस में किया जाता है और जो एनी का यूज होता है वो एक नेगेटिव सेंटेंस में किया जाता है, ठीक है भाई। सम का यूज कैसा होता है, पॉजिटिव सेंटेंस में होता है, और एनी का जो यूज है वो नेगेटिव सेंटेंस में किया जाता है, ठीक है बच्चों। कैसे किया जाता है, चलो एक एग्जाम्पल से समझने का काम करते हैं इस चीज को अपने। जैसे मान लीजिए मैंने एक क्वेश्चन लिखा, मैंने एक क्वेश्चन लिखा कि Shikha demanded Shikha demanded some some books. ठीक है, क्या लिख दिया मैंने, शिखा डिमांडेड सम बुक्स। अब देखो इस सेंटेंस को अगर हम पढ़ें तो इस सेंटेंस के अंदर बेटा ये जो शिखा लिखा है ये हमारा क्या हो गया, सब्जेक्ट हो गया। ठीक है, ये जो डिमांडेड लिखा हुआ है प्यारे बच्चों ये क्या चीज होगी, वर्ब हो गई। ठीक है भाई, ये हमारी वर्ब हो गई और ये लिखा हुआ नजर आ गया हमें सम, और सम के बाद हमें लिखी आ गई नजर नाउन। अब इस सेंटेंस को अगर हम पढ़ें तो इस सेंटेंस के अंदर कहीं भी कोई नेगेटिव बात नहीं हो रही है, मतलब आपका सेंटेंस कैसा है, पॉजिटिव सेंटेंस है। और अगर हमारा सेंटेंस पॉजिटिव है, अगर हमारा सेंटेंस पॉजिटिव है तो पॉजिटिव सेंटेंस के अंदर हम सम का यूज करते हैं। अब सम के बाद मैंने कहा नाउन जैसी मर्जी आए, डजेंट मैटर, चाहे वो काउंटेबल आए, चाहे वो अनकाउंटेबल आए, चाहे वो सिंगुलर आए, चाहे वो प्लूरल आए, इस बात से हमें कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, अब अगर मैं कहूं बेटा इसी सेंटेंस का आप नेगेटिव सेंटेंस बना के दिखाओ, इसी सेंटेंस का अगर हम एक नेगेटिव सेंटेंस बनाने का काम करें तो नेगेटिव सेंटेंस क्या बनेगा, देखो नेगेटिव सेंटेंस बनेगा बेटा शिखा, और इसके बाद हम लिख देते हैं क्या चीज, did not, और did not जब हमने लिख दिया तो अब हमें वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लिखनी पड़ेगी, क्या लिखेंगे, डिमांड। अब आप ध्यान से देखो तो आपका सेंटेंस कैसा हो चुका है, नेगेटिव हो चुका है। और जब आपको पता है कि आपका सेंटेंस नेगेटिव हो चुका है तो हम सम नहीं, हम यूज करेंगे किसका, एनी का। और एनी के बाद आने वाली नाउन आप जानते हैं कैसी आती है, सिंगुलर नाउन आती है, तो क्या लिखेंगे, एनी बुक। बात समझ में आ गई बेटा, क्या बन गया, Shikha did not demand any book. Clear होगी बात बेटा? बताओ एक बार फटाफट से कमेंट करके बताओ, ये बात समझ में आ गई सबको कि सम कहाँ लगाना है और एनी कहाँ लगाना है, सम कहाँ लगाना है और एनी कहाँ लगाना है। तो याद रखना कि सम का यूज जो है वो एक पॉजिटिव सेंटेंस में किया जाता है, जबकि एनी का जो यूज है वो एक नेगेटिव सेंटेंस में किया जाता है। ठीक है, सम लगता है पॉजिटिव सेंटेंस के अंदर और एनी लगता है आपका नेगेटिव सेंटेंस के अंदर। क्लियर होगी बात? अब देखो कई बुक्स के अंदर जब आप पढ़ते हो या कई टीचर्स से जब आप पढ़ते हो तो आपको ये कहा जाता है कि पॉजिटिव सेंटेंस की जब बात आए तो सम लगा देना, लेकिन इंटेरोगेटिव और नेगेटिव दोनों सेंटेंसेस के अंदर आपको एनी का यूज करना होता है, लेकिन ऐसा नहीं होता, ध्यान रखना। ठीक है ना बेटा, पॉजिटिव सेंटेंस के अंदर सम आएगा, नेगेटिव में एनी आएगा, ये बात बिल्कुल सही है, ये बात बिल्कुल सही है। लेकिन मान लीजिए, लेकिन अगर मान लीजिए आपको कैसा सेंटेंस दिया है, अगर आपको कैसा सेंटेंस दिया है, इंटेरोगेटिव सेंटेंस दिया है, कैसा सेंटेंस दिया है, इंटेरोगेटिव सेंटेंस दिया है। इंटेरोगेटिव सेंटेंस वो होते हैं जिनमें हम प्रश्न पूछने का काम करते हैं। क्या काम करते हैं बेटा? प्रश्न पूछने का काम करते हैं। ठीक है भाई, तो जब आपको कोई इंटेरोगेटिव सेंटेंस दिया हो तो फिर हम सम का यूज करते हैं या एनी का यूज करते हैं? बताओ बेटा एक बार। अगर हमें कोई भी इंटेरोगेटिव सेंटेंस दिया हो तो हम सम का यूज करते हैं या एनी का यूज करते हैं? बताओ बेटा एक बार फटाफट से। इंटेरोगेटिव सेंटेंस के अंदर क्या लगाते हैं, सम या एनी? कमेंट करो फटाफट से। वेरी गुड, लाइक शेयर करते जाओ साथ साथ में, और जिन बच्चों ने लाइक शेयर कर दिया है वो कमेंट करके आंसर बताओ बेटा कि इंटेरोगेटिव सेंटेंस में हम सम का यूज करते हैं या एनी का यूज करते हैं, क्या यूज करें, सम या एनी? चलो जी, बहुत बढ़िया। ठीक है, बहुत सारे बच्चे पहले से जानते हैं, बहुत अच्छी बात है। देखो इंटेरोगेटिव सेंटेंस की जब बात आती है, चलो मैं आपके सामने एक क्वेश्चन लिखता हूं। ठीक है, मैं आपके सामने एक क्वेश्चन लिखता हूं। मैंने लिखा, मैंने आपके सामने क्वेश्चन लिखा, what would you, sorry ये लिख लेते हैं, क्वेश्चन लिख लेते हैं, would you, would you like to eat, eat something या फिर एनीथिंग। मैंने आपको दो ऑप्शन दे दिए हैं, मैंने आपको दो ऑप्शन दे दिए हैं बेटा कि would you like to eat something और एनीथिंग। ठीक है, एक क्वेश्चन मैंने आपके सामने ये लिख दिया, एक क्वेश्चन मैंने आपके सामने ये लिख दिया कि is there, is there anyone, is there anyone और is there someone, is there anyone और is there someone. ठीक है बेटा, तो देखो दो क्वेश्चंस आपके सामने आपको लिखे नजर आ रहे हैं। ये भी आपका इंटेरोगेटिव सेंटेंस है, प्रश्नवाचक है, ये भी आपका इंटेरोगेटिव सेंटेंस है। अब कुछ बच्चे इस बात को रट्टा मार लेते हैं कि जब भी इंटेरोगेटिव सेंटेंस की बात होती है तो वहां एनी का यूज होता है। ऐसा नहीं होता, ध्यान रखना बच्चे। इंटेरोगेटिव सेंटेंस जब भी आपके सामने आएगा तो आपको वहां पे दो चीजें ध्यान में रखनी है। क्या ध्यान में रखना है? पहली चीज आपको ध्यान में ये रखनी है कि आप उस क्वेश्चन के अंदर किसी को रिक्वेस्ट कर रहे हो या किसी को कुछ ऑफर कर रहे हो। ठीक है, अगर आप अपने इंटेरोगेटिव सेंटेंस में किसी से क्या कर रहे हो, रिक्वेस्ट कर रहे हो या किसी को कुछ क्या कर रहे हो, ऑफर कर रहे हो, तो इस सेंटेंस के अंदर हम किसका यूज करते हैं, सम का। लेकिन अगर आप क्वेश्चन पूछते टाइम आपको क्वेश्चन में किसी बात पर क्या है, डाउट है, ठीक है, तो हम यूज करते हैं किसका, एनी का। तो हम यूज करते हैं किसका, एनी का। तो जब भी इंटेरोगेटिव सेंटेंस आएगा तो आपने तुक्केबाजी नहीं करनी कि सम आएगा या फिक्स है कि एनी आएगा, ऐसा नहीं।
अगर इंटेरोगेटिव सेंटेंस आएगा तो आप सबसे पहले ये देखेंगे उस सेंटेंस के अंदर कि उस सेंटेंस में हम किसी से रिक्वेस्ट या ऑफर करने का काम कर रहे हैं या उस सेंटेंस में हमारा क्वेश्चन कोई डाउट क्रिएट कर रहा है, ठीक है। अब आपके घर पे मेहमान आते हैं तो आप उनसे पूछते हो कि would you like to eat something और एनीथिंग, तो ये क्या है? आप उनसे ऑफर कर रहे हो आप उनको कि भाई आप क्या खाना चाहते हो, क्या लेना चाहते हो, ठीक है, या रिक्वेस्ट भी हो सकती है। तो जब रिक्वेस्ट और ऑफर की बात हो रही है तो इस पहले सेंटेंस के अंदर हम यूज करेंगे किसका, सम का। तो सही सेंटेंस क्या होगा, would you like to eat something, would you like to eat something, ठीक है। लेकिन दूसरे क्वेश्चन में क्या लिखा है, is there anyone. देखो कई बार क्या होता है कि आप अपने घर पे जाते हो, है ना, और आप तो घर का दरवाज़ा जो है वो, जो डोर है वो लॉक कर कर आए थे, लेकिन जैसे ही आप जाते हो तो आप देखते हो कि दरवाज़ा खुला हुआ है, ठीक है। आप वहीं गेट पर खड़े होके पूछ रहे हो is there anyone या is there someone, तो इसका मतलब आप नहीं जानते कि अंदर कोई है या नहीं है, मतलब ये डाउट वाली सिचुएशन है, ये डाउट वाली सिचुएशन है। और अगर ये डाउट वाली सिचुएशन है बेटा तो इसमें हम यूज करेंगे किसका, एनी का, ठीक है। इसमें हम यूज करेंगे किसका, एनी का। बात समझ में आई सबको, बताओ बेटा। तो ये मैंने आपको यूज बताया सम और एनी के अंदर क्या डिफरेंस होता है। एक बार मुझे फटाफट से मैसेज करके बता दो बेटा कि सबको बात समझ में आ गई। फिर कुछ क्वेश्चंस हैं, वो क्वेश्चंस आप करके देखना कि कहाँ सम आएगा कहाँ एनी आएगा, तो कहानी आपको अच्छे से समझ में आ जाएगी। एक बार फटाफट से बताओ बेटा, कमेंट करके बता दो, जल्दी जल्दी कमेंट करो सारे बच्चे। समझ आ गया सबको? चलिए वेरी गुड। देखो एनी का ना एक और मतलब होता है, ये जो आप एनी लिखते हो ना इंग्लिश के अंदर, इस एनी का एक और मतलब भी होता है। जैसे आप कभी कभी कहते हैं ना कि anyone, anyone can speak English, ठीक है। कभी कभी हम क्या कहते हैं कि एनीवन कैन स्पीक इंग्लिश, तो देखो एनी का मतलब एक और भी होता है कि अगर कोई भी बंदा किसी भी काम को कर सकता है, इसको बोलते हैं यूनिवर्सल एप्लीकेबल। क्या बोलते हैं इस चीज को? Universal applicable. कोई भी बंदा किसी भी काम को अगर कर सकता है तो उसके लिए भी हम एनी वर्ड यूज करते हैं, ठीक है ना। कोई भी बंदा किसी भी काम को अगर कर सकता है, जिसको हम कहते हैं इंग्लिश के अंदर यूनिवर्सल एप्लीकेबल, ठीक है, तो वहां भी हम एनी का यूज कर सकते हैं। ओके बेटा, तो अब आपके सामने, अब आपके सामने कुछ क्वेश्चंस हैं, इन क्वेश्चंस के अंदर आप मुझे आंसर बताइए बेटा कि कहाँ पे हम सम का यूज करें, कहाँ पे हम एनी का यूज करें। लो जी, ये कुछ क्वेश्चंस हैं आपके लिए, एक बार इनके अंदर फटाफट से सभी के अंदर फिल करके बताओ कि कहाँ सम आएगा और कहाँ पे हमारा एनी आएगा। जल्दी से कमेंट करके बताओ बेटा एक बार।
जल्दी से कमेंट करके बताओ इनके आंसर। पहला क्वेश्चन लिखा है कि dash citizen can file the RTI, dash citizen can file the RTI. दूसरा लिखा है Isha does not trust dash foreigner, I know dash facts about it. इनके आंसर लिखो बेटा सभी फटाफट से, एक ही मैसेज के अंदर सारे आंसर लिख के बता दो फटाफट से क्या क्या आंसर आएंगे। जल्दी जल्दी कमेंट करो। वेरी गुड बेटा, कहाँ सम आएगा कहाँ एनी आएगा, प्लीज कमेंट करके बताओ एक बार जल्दी से, कहाँ सम का यूज होगा कहाँ एनी का यूज होगा। वेरी गुड, सारे कह रहे हैं कि सर फर्स्ट सेंटेंस के अंदर एनी लगेगा, बिल्कुल ठीक है बेटा। हाँ नंबर वाइज लिखो, मैं नंबर डाल देता हूँ लो इसके अंदर, इसके अंदर हम नंबर लिख लेते हैं ताकि कोई कंफ्यूजन ना रहे कि कोई बच्चा किस क्वेश्चन का आंसर कर रहा है, कोई बच्चा किस क्वेश्चन का आंसर कर रहा है। ये लीजिए मैंने नंबर लिख दिए हैं, अब नंबर के साथ साथ अपना आंसर लिखते जाएं बेटा, नंबर के साथ आंसर लिखें ताकि मुझे पहचानना आसान हो जाए कि आप कौन से क्वेश्चन के लिए आंसर बना रहे हो। ठीक है, वेरी गुड। सेकंड के अंदर कुछ बच्चे एनी लिख रहे हैं, एक प्रीत नाम का बच्चा है ये सम लिख रहा है। बेटा क्वेश्चन को पढ़ो आराम से, क्वेश्चन को आराम से पढ़ो पहले। वेरी गुड, गुरलीन कौर ने सारे के सारे आंसर बना लिए हैं, गुड बेटा, शाबाश शाबाश। तो देखिए क्या लिखा है, पहले क्वेश्चन को अगर हम ध्यान से पढ़ें तो लिखा है कि dash citizen can file the RTI. तो कोई भी बंदा, कोई भी नागरिक, कोई भी सिटीजन जो है वो आरटीआई फाइल कर सकता है, आप भी कर सकते हो, मैं भी कर सकता हूं। तो ये बात हुई यूनिवर्सल एप्लीकेबल वाली, और अगर ये बात यूनिवर्सल एप्लीकेबल वाली है तो इस पहले क्वेश्चन के अंदर हम फिल करेंगे किसको, एनी को। पहले क्वेश्चन के अंदर हम फिल करेंगे एनी को। ठीक है भाई। अब दूसरे क्वेश्चन में कुछ बच्चों को डाउट हो रहा था, शायद कुछ एक ही बच्चे का गलत था, वैसे तो मोस्टली सबका सही था। दूसरे क्वेश्चन में लिखा है ईशा डज not trust. आपका सेंटेंस बेटा पढ़ के देखो कैसा हो गया, नेगेटिव। और अगर आपका सेंटेंस नेगेटिव ही हो गया तो सम और एनी में से कौन सा ऑप्शन चूज करोगे, तो आप जानते हैं कि नेगेटिव सेंटेंस के लिए क्या आता है, एनी आता है। ठीक है बच्चे, नेगेटिव सेंटेंस के लिए एनी आता है। उसके बाद अगर बात करें तीसरे क्वेश्चन की, लिखा है I know dash facts. अब देखो यहाँ पे फैक्ट्स लिखा हुआ नजर आ रहा है आपको, और जब फैक्ट्स लिखा नजर आ रहा है तो मतलब ये प्लूरल की तरफ इशारा कर रहा है, और प्लूरल की तरफ इशारा कर रहा है और ऑप्शन आपके पास दो हैं, सम और एनी। तो आपको ये तो कंफर्म ही है कि एनी के बाद कभी भी कोई भी प्लूरल नाउन नहीं आती है। ठीक है, तो इसलिए क्वेश्चन नंबर थर्ड के अंदर ऑप्शन क्या आ जाएगा, सम आ जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्ड के लिए आंसर क्या आएगा, सम आएगा।
क्वेश्चन नंबर फोर में लिखा है graduate can apply for this post. तो कोई भी बंदा जो ग्रेजुएट है, कोई भी बंदा जो ग्रेजुएट है वो इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकता है, मतलब कोई भी ग्रेजुएट कर सकता है। यूनिवर्सल एप्लीकेबल है तो इसके अंदर भी हम किसका यूज कर देंगे, एनी का यूज कर देंगे। लास्ट में लिखा है shall I bring cookies for you, shall I bring cookies for you. अब इस सेंटेंस को अगर आप देखें तो ये सेंटेंस आपका इंटेरोगेटिव सेंटेंस है और इंटेरोगेटिव होने के साथ साथ आप इसमें किसी से रिक्वेस्ट या ऑफर करने की बात कर रहे हो तो इस क्वेश्चन के अंदर भी क्या आ जाएगा, सम आ जाएगा। ठीक है, बात समझ आ गई बेटा? एक बार प्लीज कमेंट करके बताओ फटाफट से, फटाफट से कमेंट करके बताओ भाई, बात समझ आ गई सबको? ये वाली सम और एनी का यूज समझ में आ गया सबको? करो कमेंट करो बेटा फटाफट से। पाँच क्वेश्चन थे, पाँचों के पाँचों के आंसर मैं आपको बता चुका हूं कि कहाँ सम आएगा, कहाँ एनी आएगा, और यही चीज़ें, यही सेम कॉन्सेप्ट्स आपके एग्जाम्स में आपसे पूछे जाते हैं। ठीक है भाई, यही सेम कॉन्सेप्ट आपके एग्जाम में आपसे पूछे जाएंगे। सम और एनी को लेकर अक्सर एग्जाम के अंदर एरर भी देखने को मिल जाती हैं और अक्सर आपको सम और एनी को लेकर ब्लैंक्स यानी कि फिलअप्स के क्वेश्चन भी देखने को मिलते हैं। ठीक है भाई, तो चलिए जी, सारे के सारे ठीक है रवि कुमार के, वेरी गुड बेटा, और सभी का मैसेज आ चुका है कि ठीक है सर समझ में आ गया, ओके जी बिल्कुल ठीक है, सबको समझ में आ गया, गुड। अब देखो इसके बाद हम आगे चलते हैं। ये देखो ये सम और एनी से रिलेटेड कुछ और क्वेश्चन है, इनके अंदर सम और एनी फिल करना है और ये आपका क्या है, होमवर्क है, ये आपका होमवर्क है। ठीक है बेटे, ये कितने क्वेश्चन है देख लो एक बार। इसके अंदर टोटल क्वेश्चन है आपके पास two four six eight ten, दस क्वेश्चन है ये। ठीक है, अब ये दस क्वेश्चन आप खुद करेंगे, बाद में जब टेलीग्राम पे आपको शीट मिलेगी उसके बाद आपने ये दस क्वेश्चन करके देखने हैं सभी ने कि इन दस में से आपको कितने क्वेश्चंस आते हैं। ठीक है, तो ये सम और एनी की प्रैक्टिस के लिए आपको दस क्वेश्चन मैंने दे दिए हैं, ये आप करके देख लेना, आपको थोड़ा सा और अच्छे से क्लियर हो जाएगा कि कहाँ सम आता है, कहाँ एनी का यूज करते हैं। क्लियर होगी बात बच्चे? चलिए उसके बाद आगे चलते हैं और आगे फिर से हमारे पास दो एडजेक्टिव आते हैं जिनका नाम है मच और मैनी। ठीक है, हम दो नहीं तीन पढ़ेंगे। ठीक है, देखो एक वर्ड हम पढ़ेंगे किसके बारे में, मच के बारे में, कि मच कहाँ यूज करते हैं। दूसरा हम पढ़ेंगे मैनी के बारे में कि इस मैनी का यूज कैसे किया जाता है। और तीसरा हम पढ़ेंगे किसके बारे में, मैनी आ के बारे में। कभी-कभी हमें यह भी मिल जाता है, मैनी के साथ क्या लगा हुआ मिलता है, आर्टिकल आ लगा मिलता है। ठीक है, आर्टिकल आ लगा मिलता है।
कविता शर्मा कह रही हैं कि सर पता नहीं चला आपकी क्लास का कब से स्टार्ट है, टाइम क्या है। कविता जी Telegram Channel को ज्वाइन कर लो बेटा अपडेट के लिए, ठीक है। अभी मुझे लगता है बहुत सारे बच्चों को नहीं पता होगा कि क्लास स्टार्ट हो चुकी है। सवा सात बजे क्लास होती है डेली, और आज हमारा एडजेक्टिव का तीसरा दिन है, ठीक है। और मैं बार बार आपको ये बात बोल रहा हूँ कि बेटा जिन बच्चों ने अभी तक Telegram Channel को ज्वाइन नहीं किया है वो प्लीज़ Telegram Channel को ज्वाइन ज़रूर कर लें, क्योंकि सारे के सारे क्लासेस के जो लिंक होते हैं वो आपको टेलीग्राम पर डेली सुबह दस बजे ही मिल जाते हैं, ठीक है ना। सुबह दस बजे ही आपको वहाँ पे सारे लिंक मिल जाते हैं। जो भी क्लास आपको लगता है कि आपको अटेंड करनी है तो आप वहाँ से अटेंड कर सकते हो, ठीक है। सीधा लिंक पे जाके क्लिक कीजिए, आप क्लास में पहुँच जाओगे, ठीक है। तो जिन बच्चों ने अभी तक Telegram Channel नहीं ज्वाइन किया वो ज़रूर ज्वाइन कर लेना। और भाई अपनी तैयारी, मैं आपको बार बार कह रहा हूँ, मैं बार बार आपको एक बात बोल रहा हूँ कि अपनी तैयारी जो है वो शुरू करके रखें, ठीक है ना। कोई भी ये वेट मत करो कि वैकेंसी आएगी उसके बाद हम तैयारी करना शुरू करेंगे, तो वो बेटा तैयारी नहीं होगी, वो टाइम पास होगा। अगर आप चाहते हो ना आने वाला कोई भी एग्ज़ाम आप क्रैक करना चाहते हो अपकमिंग, ठीक है, तो उसके लिए अपनी तैयारी आज से ही शुरू कर दो। मैं तो कहता हूँ अभी से शुरू कर दो, अगर अभी भी आपने मन नहीं बनाया तो बना लो, ठीक है। और उसके लिए क्या है, देखो जो भी टॉपिक आप पढ़ते हो, जैसे अभी यहाँ पे क्लास चल रही है आपकी, ठीक है, मैं आपको एडजेक्टिव करवा रहा हूँ, तो बेटा जितने दिन मैं एडजेक्टिव करवाऊंगा ना उतने दिन तो मुझे पता है यहाँ बच्चे ठीक है अभी तो आ रहे हैं जितने ठीक है, ठीक है। लेकिन जिस दिन मैं ये बोलूंगा ना कि बेटा आज हम इस एडजेक्टिव की प्रैक्टिस करेंगे, आज हम क्वेश्चन करेंगे, तो जितनी संख्या अभी आपको दिख रही है ना इतनी भी नहीं होगी। कारण आपको लगता है जितने दिन आपको पढ़ाया जाता है ना ये चीजें मैं पढ़ा रहा हूँ, ये पढ़ी तो बेटा आपने बहुत बार है, ये चीजें बहुत बार आपने पढ़ी हैं। कोई नया बच्चा अगर क्लास में है, कोई नया बच्चा अगर क्लास में है तो वो तो कह देगा चलो ठीक है सर मैं पहली बार पढ़ रहा हूँ, लेकिन यहाँ बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो इस चीज़ को पता नहीं दूसरी तीसरी चौथी बार पढ़ रहे होंगे, ठीक है, और उनको ये चीज़ें मुझे लगता है आती भी होंगी। लेकिन दिक्कत कहाँ है? दिक्कत ये है कि बेटा आने के बाद भी अगर आप क्लास लगा रहे हो तो इसका मतलब आपके अंदर कहीं ना कहीं ये डर है कि सर हमें एडजेक्टिव आता नहीं है। तो क्यों नहीं आता? कारण क्यों नहीं आता? क्यों नहीं आता? क्योंकि हम टॉपिक तो पढ़ लेते हैं लेकिन उस टॉपिक की प्रैक्टिस नहीं करते हैं, ठीक है ना। तो जिस बच्चे ने टॉपिक पढ़ लिया और उसकी प्रैक्टिस नहीं की तो वो सब बेकार है। तो इसलिए मैंने देखो आज शीट के अंदर मैंने जो जो काम करवा रहा हूं मैं आपको, जो भी चीजें मैं आपको पढ़ा रहा हूं, ठीक है, उनकी प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चंस भी मैंने आपको दे दिए हैं। फिलअप्स के क्वेश्चन ही है, चाहे आप उसको दो मिनट में, तीन मिनट में, पांच मिनट में कर लोगे, मुझे पता है, ठीक है ना। आप आसान चीजें हैं, ये डिटर्मिनर्स बहुत आसान होते हैं, आप कर लोगे, लेकिन आप उस बहाने से एक बार शीट को खोल के तो देखोगे, आप एक बार दिमाग तो लगाओगे अपना, दस क्वेश्चन ही करोगे चाहे, लेकिन एक बार आप उन चीज़ों को रिपीट तो करोगे एटलीस्ट, तो आपको वो सारी चीज़ें याद हो जाएंगी, ठीक है। बिना प्रैक्टिस के टॉपिक करना बेवकूफ़ी है, सिर्फ टाइम पास है, ठीक है भाई।
जितनी मर्जी देखो यूट्यूब पे बहुत क्लासेस लगती हैं, मैं आपको पहले बता रहा हूँ, बहुत क्लासेस लगते हैं, बहुत टीचर पढ़ाते हैं। बठिंडा बठिंडा के अगर इंग्लिश के टीचर देखोगे तो बहुत मिल जाएंगे आपको, ठीक है, बहुत टीचर मिल जाएंगे आपको। लेकिन एक पढ़ना और एक पढ़ने के बाद उस लेवल की तैयारी करना जिसके लिए आप एग्जाम देने जा रहे हो, तो बहुत फ़र्क है दोनों चीज़ों के अंदर, ठीक है ना। प्रैक्टिस करो, आप प्रैक्टिस के लिए आप शीट्स लेना चाहते हो, आप प्रैक्टिस के लिए बहुत सारी चीज़ें लेना चाहते हो, ठीक है, तो आपको मिल जाएंगी, सारी चीज़ें मिलेंगी। आप Telegram Channel ज्वाइन करो, आपको वहाँ पे मैं कह रहा हूँ एडजेक्टिव एडजेक्टिव की एरर्स के मैं हज़ार से ज़्यादा क्वेश्चन आपको दे दूंगा। आप करने वाले बनो, आपके अंदर ये जुनून होना चाहिए कि सर आप क्वेश्चन दीजिए हम करेंगे। आपको जुनून होना चाहिए कि सर हम क्लास लगाएंगे डेली, हम डेली आपकी क्लास अटेंड करेंगे, आप हमें शीट दीजिए, आप हमें क्वेश्चन दीजिए, प्रैक्टिस करवाइए। ये जुनून जिस दिन आपके अंदर आएगा ना, उस दिन आपको भी क्लास लगाने का मजा आएगा और मुझे भी क्लास लगाने का मजा आएगा कि मैं उन बच्चों को पढ़ा रहा हूँ जो सच में अपने फ्यूचर को लेकर बिल्कुल मतलब क्या है, डिटर्मिनर है कि ठीक है भाई जॉब लेनी है हमने, सिर्फ टाइम पास नहीं करना है यूट्यूब पे क्लास लगा के, ठीक है ना, यूट्यूब पे क्लास लगा के सिर्फ टाइम पास नहीं करना है आपको। ओके बेटा, तो अभी आपके सामने तीन वर्ड आपको नजर आ रहे हैं, मच, मैनी और मैनी अ, ठीक है। अब इन तीनों का यूज कैसे होता है ये आप बहुत अच्छे तरीके से जानते भी होंगे, अगर नहीं जानते कोई बात नहीं, अभी दिखा देते हैं। देखो देखो ये तीनों डिटर्मिनर्स हैं और इन तीनों के बाद ही हम किसका यूज करते हैं, नाउन का यूज करते हैं। मच के बाद भी नाउन आती है, मैनी के बाद भी नाउन आएगी और मैनी आ के बाद भी नाउन आएगी, ठीक है भाई। इन तीनों के बाद में नाउन आती है, लेकिन इन तीनों के बाद अगर नाउन आती है तो इसका मतलब इन तीनों के बाद नाउन एक तरह की तो आई नहीं है, इन तीनों के बाद अलग अलग तरीके की नाउन आती है। कैसे? सबसे पहले अगर बात करें इस मच की, तो मच के बाद आने वाली जो नाउन होगी वो कैसी होगी, अनकाउंटेबल होती है, ठीक है भाई। कैसी नाउन होती है, अनकाउंटेबल। और जिन बच्चों ने नाउन का टॉपिक पढ़ा है मुझसे, वो जानते हैं कि जितनी भी हमारी अनकाउंटेबल नाउन होती हैं वो हमेशा कैसी होती हैं, सिंगुलर होती हैं। कैसी होती हैं बेटा, सिंगुलर होती हैं, इनका कभी भी प्लूरल नहीं होता, ठीक है, इनका कभी भी प्लूरल नहीं होता। बात समझ में आ गई? बिल्कुल बेटा, जॉब लेंगे, लेकिन जॉब लेने के लिए मैं आपको बोल रहा हूँ तैयारी अच्छे लेवल की करनी है, अच्छे लेवल की तैयारी करनी है, टाइम पास नहीं करना अपने को, ठीक है ना। टाइम पास का तो नाम ही नहीं लेना अपने को। आप शीट्स क्वेश्चंस अच्छे लेवल के करो ताकि आपको ये लगे कि हाँ हम एडजेक्टिव पढ़ा है, ठीक है। जब तक हम टॉपिक पढ़ेंगे तब तक आपको ऐसा लगेगा ये कुछ भी नहीं है, ये तो बहुत आसान आसान चीज़ें हैं, ये तो हमें आती हैं, ये तो बच्चों वाली चीज़ें हैं, ठीक है। मज़ा तब आता है जब आप प्रैक्टिस करते हो, ठीक है। तो प्रैक्टिस भी करवाऊंगा मैं आपको, टॉपिक नहीं, ऐसा नहीं है कि सिर्फ पढ़ाया और ठीक है जी अगला टॉपिक पढ़ता हो चाहे, ठीक है। यहाँ कोई प्रमोशन नहीं चल रही है ये कि आ जाओ बेटा सारे आ जाओ, लो जी प्रमोशन चल रही है एडजेक्टिव पढ़ो आज आप, ठीक है। आप एडजेक्टिव पढ़ो, उसके बाद आप मेरे साथ शीट सोल्व करो, डाउट्स क्लियर करो अपने, तब मजा आएगा पढ़ने का, ठीक है बच्चे। मैनी की बात करें तो मैनी के बाद भी नाउन आती है, लेकिन मैनी के बाद जो भी नाउन आएगी, एक तो वो कैसी होगी, काउंटेबल होगी, और सेकंड वो कैसी होगी, प्लूरल होगी।
ठीक है भाई। अगर आता है मैनी के साथ आ, अब इस आ की कहानी, आर्टिकल आ की कहानी आपको पता है कि आर्टिकल आ का जो यूज होता है वो कैसी नाउन के साथ होता है। अभी मैंने कितनी बार आपको बता दिया कि आर्टिकल आ का यूज होता है सिंगुलर काउंटेबल नाउन के साथ। किसके साथ होता है? सिंगुलर काउंटेबल नाउन के साथ। ठीक है, तो जब भी आपको मैनी के साथ ये आर्टिकल आ लगा नजर आए तो समझ जाना कि इसके बाद नाउन कैसी आएगी, सिंगुलर काउंटेबल नाउन आएगी। ठीक है बच्चे, कैसी नाउन आएगी? सिंगुलर काउंटेबल नाउन आएगी। ठीक है, तो तीन वर्ड लिखे हैं आपके सामने, तीनों को आराम से एक बार देख लीजिए, तीनों को आराम से एक बार देख लीजिए। मच के बाद में नाउन कैसी आती है? अनकाउंटेबल नाउन आएगी, और अनकाउंटेबल नाउन हमेशा कैसी होती है? सिंगुलर होती है। दूसरा, मैनी के बाद नाउन कैसी आती है? तो बेटा मैनी के बाद आने वाली नाउन काउंटेबल होगी और प्लूरल फॉर्म में होगी। ठीक है, एंड नंबर थर्ड, अगर आपको दिया हो क्या चीज, मैनी के साथ आर्टिकल ए, तो आपने इस आर्टिकल ए को याद रख लो, बस इतनी सी बात से आपका काम चल जाएगा कि जब भी हम आर्टिकल ए का जिक्र करते हैं या आर्टिकल ए को लगाते हैं तो उसके बाद नाउन हमेशा सिंगुलर काउंटेबल नाउन आती है। क्लियर होगी बात बेटा? तो ये तीनों चीजें आपको समझ में आ गई होंगी। ठीक है, अब इन्हीं के बेसिस पे आपको कुछ क्वेश्चन देंगे, उन क्वेश्चंस के अंदर आपको फिल करना है कि कहाँ पे मैनी आएगा, कहाँ पे मच आएगा, कहाँ पे मैनी आएगा। ठीक है जी, तो ये क्वेश्चंस आपको दिए हैं, देखो बेटा ये सारे क्वेश्चन हैं, इनमें आपको मच और मैनी का यूज करना है। इसमें मैनी आ नहीं फिल करना, या तो आपको फिल करना है मच या फिर आपको फिल करना है मैनी। अब देखो, अब कुछ बच्चों को ना बड़ा ये चीज सुनकर बड़ा हैरानी होती है कि देखो मैं एक सीक्वेंस में चलता हूँ वैसे, ठीक है, जब भी मैं इंग्लिश पढ़ाता हूँ तो मैं एक सीक्वेंस में इंग्लिश पढ़ाता हूँ। सबसे पहले मैं कुछ टॉपिक्स हैं वो करवाता हूँ, जैसे टेंस, टेंस के बाद मैं मॉडल्स करवाता हूँ, मॉडल्स के बाद मैं कंडीशनल करवाता हूँ, कंडीशनल के बाद मैं क्वेश्चन टैग करवाता हूँ, क्योंकि ये चारों टॉपिक आपस में रिलेटेड हैं। ठीक है, ये चारों टॉपिक का आपस में रिलेशन है। जिसको टेंस करने हैं उसको मॉडल समझ में आएंगे, जिसको मॉडल समझ आ गए उसको क्वेश्चन टैग समझ में आएंगे, जिसको क्वेश्चन टैग समझ में आ गए उसको कंडीशन समझ में आएगी। ये चारों के चारों टॉपिक आपस में कनेक्टेड हैं। उसके बाद एक अलग कहानी हमारी स्टार्ट होती है जिसे हम कहते हैं पार्ट ऑफ स्पीच। और पार्ट ऑफ स्पीच के अंदर जब हम टॉपिक पढ़ते हैं तो सबसे पहला टॉपिक हम नाउन पढ़ते हैं, फिर हम प्रोनाउन पढ़ते हैं, उसके बाद हम एडजेक्टिव पढ़ते हैं। ठीक है, पहले नाउन पढ़ते हैं, फिर प्रोनाउन पढ़ते हैं, फिर एडजेक्टिव पढ़ते हैं। अब अगर आप थोड़ा सा ध्यान से सोचने का काम करें तो मच और मैनी लगाना कोई बड़ी बात थोड़ी है। मच और मैनी लगाना उस बच्चे के लिए चुटकी भर का काम है जिसको नाउन की आइडेंटिफिकेशन और नाउन के सिंगुलर प्लूरल के बारे में, काउंटेबल अनकाउंटेबल के बारे में अच्छे से पता है। ठीक है, अब मैंने आपसे पूछ लिया बेटा बताओ ये एक्सपीरियंस जो लिखा है ये काउंटेबल है या अनकाउंटेबल है?
ये काउंटेबल है या अनकाउंटेबल है। तो अब एक्सपीरियंस के लास्ट में जुड़ा हुआ नजर क्या आ रहा है, ई एन सी ई। क्या जुड़ा हुआ नजर आ रहा है, ई एन सी ई। तो ये जो जुड़ने वाली कहानी होती है ये कौन सी नाउन की तरफ इशारा करती है, ये इशारा करती है एब्स्ट्रैक्ट नाउन की तरफ। और आप जानते हैं कि एब्स्ट्रैक्ट नाउन क्या होती है, अनकाउंटेबल होती है। बेटा तुक्केबाजी नहीं, इस तरीके का नॉलेज आपको होना चाहिए कि कोई चीज आपसे कोई पूछ लेना, अगर कोई आपसे ये पूछ लेना कि एक्सपीरियंस बेटा नाउन है, आप कहोगे हाँ जी है। आप अगर आपसे कोई ये पूछे ना बेटा ये नाउन है, आप उससे ये नहीं कहेंगे ये नाउन है, आप कहेंगे सर ये नाउन है, ये एब्स्ट्रैक्ट नाउन है। ये एब्स्ट्रैक्ट नाउन बनी कैसे, क्योंकि इसके लास्ट में ई एन सी आ रहा है। और ये एब्स्ट्रैक्ट नाउन जो होती है ना वो अनकाउंटेबल होती हैं, और जो अनकाउंटेबल होती है ना वो सिंगुलर होती हैं। इतनी बातें बतानी है आपने उसको। उसने आपसे क्या पूछा, नाउन है, आपने उसको पांच बातें बतानी है। और ऐसे जब बताने लग गए ना किसी को, तो सामने वाले को पता लग जाएगा कि बेटा आपने टाइम पास नहीं किया, आपने पढ़ाई की है। ठीक है ना। इतना कॉन्फिडेंस आपके अंदर होना चाहिए कि कोई हमसे पूछे ना तो हम उसे इसको एक्सप्लेन करके बताएं पूरा, तुक्केबाजी नहीं। मैं हमेशा अपनी क्लास में एक बात बोलता हूं कि इंग्लिश को इतना अच्छे से सीखना है कि आपके बच्चों को पढ़ने के लिए किसी इंग्लिश टीचर के पास ना भेजना पड़े, आप उसे खुद पढ़ा सकें कि हाँ जी बेटा ये देख इंग्लिश ऐसे पढ़ी जाती है। जब बच्चा आपका स्कूल जाने के लायक हो ना, तब तक उसको आप इतनी चीज़ें सिखा चुके हो कि बेटा ये सारी चीज़ें देख ऐसे होती हैं, तो आपको पता लगेगा कि यार सच में लर्निंग क्या चीज़ होती है। बाकी तुक्केबाजी वाली क्लासें हमेशा आप देखने देखी हैं, वो आपकी मर्जी है जैसा आप पढ़ना चाहते हैं। ठीक है, अब देखो क्या लगाओगे, अब आपको पता लगेगा, मुझे बताने की जरूरत नहीं है। ठीक है, अब इस क्वेश्चन के अंदर क्या लगाना है अब मुझे बताने की जरूरत नहीं है, क्योंकि मैंने तो उस नाउन का पोस्टमार्टम कर दिया कि वो नाउन है कैसी। तो वो नाउन जो है वो अनकाउंटेबल है, और अनकाउंटेबल है तो सीधा सा आंसर हमारा क्या आ जाएगा, मच आ जाएगा। ठीक है बेटा, तो इसकी प्रैक्टिस आपको करनी है, ये सारी की सारी प्रैक्टिस आप कर लेना। अब देखो जैसे यहाँ पे मैन लिखा हुआ है, एम ई एन, ठीक है, ये जो मैन लिखा है एम ई एन, तो मैन की बात अगर करें तो ये प्लूरल है, और प्लूरल की बात अगर करें तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, मैनी लिखा आ जाएगा। क्या लिखा आ जाएगा, मैनी आ जाएगा, बात खत्म। ठीक है भाई, तो ये सारे का सारा काम जो है बेटा ये आपको करना है। ठीक है, ये सारी की सारी शीट आपको करनी है, ये भी मैं व्हाट्सएप उस पर Telegram Channel पे आपको दे रहा हूँ सारी शीट। तो ये आपने क्वेश्चन करके देखने हैं आप। ठीक है, मैंने आपको यूज बता दिया, मैंने आपको यूज बता दिया कि भाई मच कहाँ लगता है, मैनी कहाँ लगता है। अब आपका काम है कि आप इसे करके देखें। ठीक है, इसके अंदर फिल करके देखें कहाँ मच आएगा कहाँ मैनी आएगा। उसके बाद मैं आंसर शीट भी डाल दूंगा, उसके अंदर अपने आंसर मैच कर लेना, बात खत्म हो जाएगी। ठीक है बेटा, तो आज की क्लास को अपने यहीं तक रखेंगे, ठीक है, और कल की क्लास में अपने इसको आगे पढ़ने का काम करेंगे। कल हम थोड़े से और यूजेस हैं लिटिल का, फ्यू का, आ लिटिल, दा लिटिल, ठीक है, ये सारी चीज़ें कल की क्लास में मैं आपको पढ़ाऊंगा। और कल जो है वो संख्या जो है बेटा अगर बढ़ जाएगी तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो मुझे लगता है कि मुझे यही टॉपिक लगा के ख़त्म करनी पड़ेगी क्लास। और कल हमारा एक नया बैच भी स्टार्ट हो रहा है, कल है सेवनटीन फैब, ठीक है, और कल हमारा एक नया ऑफलाइन और ऑनलाइन बैच स्टार्ट हो रहा है। कोई भी बच्चा अगर ऑफलाइन या ऑनलाइन कोचिंग करना चाहता है तो कल आप हमारा बैच ज्वाइन कर सकते हो। उसकी डेमो क्लासेस सुबह दस बजे यूट्यूब पर होगी, आप वहाँ भी क्लास देख सकते हो, ठीक है बेटा। बिल्कुल रोमिका जी, डाउट्स मैं बिल्कुल लूँगा, और डाउट्स के लिए मैं एक बात आपको बता दूं कि आप कहीं से भी कोचिंग करते हो, आप कहीं से भी कोचिंग करते हो डजेंट मैटर, आप बठिंडा के किसी भी कोचिंग सेंटर में पढ़ते हो डजेंट मैटर। अगर आपको इंग्लिश में किसी तरीके का कोई भी डाउट है बेटा, तो मैंने जो आपको Telegram Channel बताया है, ठीक है, आप वहाँ से मुझे डाउट सेंड कर सकते हो, आप व्हाट्सएप पे मुझे डाउट सेंड कर सकते हो और मैं आपके डाउट्स को क्लियर करवाऊंगा, ठीक है। आपका कोई भी इंग्लिश के अंदर डाउट है, एरर को लेकर है या किसी भी क्वेश्चन में आपका डाउट है, तो आप मुझसे बिल्कुल ट्वेंटी फोर आवर कभी भी पूछ सकते हो, ठीक है। ज़रूरी नहीं है कि आप हमारे सेंटर में पढ़ते हो या मुझसे पढ़ते हो, कोई बात नहीं बेटा, आप कहीं भी पढ़ो, लेकिन आपका डाउट बिल्कुल क्लियर करवाएंगे, ठीक है बच्चे। तो कल की क्लास आपको जैसे ही आप Telegram Channel ज्वाइन कर लोगे तो आपको लिंक भी मिल जाएगा, ठीक है। और लिंक मिल जाए तो बेटा कल उस लिंक को आपने अपने सभी व्हाट्सएप ग्रुप के अंदर पहले से ही स्टेटस लगा लेना है, सारे बच्चों तक क्लास को पहुंचाना है, क्योंकि देखो ज़रूरत है बच्चों को, इंग्लिश की ज़रूरत है, ठीक है। कल बेटा जसनूर इंग्लिश मैथ्स की क्लास होगी अरोड़ा सर की सुबह दस बजे, कल सुबह दस बजे क्लास होगी, डेमो क्लास आप देख सकते हो वहाँ पे। और किसी भी बच्चे ने अगर कोर्स ज्वाइन करना है ऑफलाइन या ऑनलाइन, तो ऑफलाइन के लिए आप कल आ सकते हो दस बजे, और जो बच्चे ऑनलाइन देखना चाहते हैं वो यूट्यूब पर अपना डेमो क्लासेस एक बार देख सकते हो, ठीक है भाई। तो कल मिलेंगे आप सभी से सवा सात बजे, और कल संख्या बढ़ानी है आप सभी को, ठीक है। बिल्कुल आकाशदीप ट्वेंटी फोर आवर सर्विस है बेटा, आप अपने डाउट्स कभी भी पूछ सकते हो मुझसे, ओके बेटा। तो कल मिलते हैं सभी से, गुड नाइट, टेक केयर।